तो ये भी हर्याना का एक ही रंग है अलग सूच का जीता जाकता नमूना लेकिन अब आप मोर्यानी चलिए और देखिए जरा परियाटन स्थल का हाल खबरे अभीतक की टीम सरकार की विवस्थाओं को परखने के लिए हर्याना की सबसे बड़े हिल स्टेशन मोर्यानी की और गई मोर्यानी को विकिसित करने के दावे और प्रियाटन को बढ़ावा देने के वादूं का सच जानने के लिए हम हर कहीं गए सबसे पहले हम मोर्यानी के अतिहासी किले के अंदर गए किले में बेमिसाल खुबसूरती का नजारा देखने को मिला आने वाली प्रियाटेकों की चहरों पर खुशी देखने को मिली कारिगिरी का बहतरी नजारा देखने को मिला यहां का नजारा देकर प्रियाटक बेहद उत्साखित नजर आए इसके बाद हम मोर्नी के सबसी प्राचीन मंदिर पहुचे जहां पहुचकर मन को शान्ती का अहसास हुआ पिछली दो सरकारों के कारेकाल में चाहे वो कॉंग्रेस है या भाजपा मोर्नी जो प्रेटक स्थल है हर्याना का एक मातर जो हिल स्टेशन है उसका कितना विकास हुआ इसका reality चेक करने के लिए आज जब हमारी खबरे अभी तक की टीम मोर्नी लाके में पहुची बहुत से लोगों से बात भी तो लोग काफी खुश नजर है उनका कहना है कि काफी अच्छा जो माहोल बना है, काफी अच्छी देखने की चीजे बनी है लोगों को यहां कर आनन्द आता है, सीखने को देखने को बहुत कुछ मिलता है और अपनी जो पुरानी जो परंपर है उसके बारे में भी प्रता चलता है लोगों का कहना है कि सरकार अगर कुछ कदम और उठार कुछ और नई चीज़ों को यहाँ पर ड्वेलप करे तो एक बहुत अच्छा बेहतरीन प्रेटनस्थल यह हर्याना का उभर कर जो प्रस्तुत हो सकता है और लोगों को आने में भी इसमें काफी मजा यहाँ पर आएगा खबरे अभी तक के लिए मोरनी टिकरताल से कपिल नागपाल के साथ मैं शेशी अरोडा